लोकतंत्र में प्रतिस्पर्धा व संघर्ष ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर जो बिहार बोर्ड कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए अति महत्वपूर्ण आगामी परीक्षा जो कि 2023 में होगा, उसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर की श्रृंखला आपके सामने मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। तो पहला प्रश्न है, बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसने किया था? तो जयप्रकाश नारायण ने वह क्रांति का नेतृत्व किया था। दूसरा प्रश्न है, जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन कब हुआ? तो यह उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था। आगे प्रश्न है, आगे प्रश्न है, दल बदल कानून निम्नलिखित में से किस पर लागू होता है? तो दल बदल कानून का मतलब होता है कि कोई भी दल का आदमी जो जीतता है उस दल से और दूसरे दल में शामिल हो जाता है, उनके अंकुश के लिए यह कानून बनाया गया। तो सांसद और विधायक पर यह कानून लागू होता है, याद रखिएगा। आगे प्रश्न है, भारत में मतदाता होने की न्यूनतम आयु क्या है? तो भारत में मतदान या मतदाता होने का न्यूनतम आयु जो है 18 वर्ष निर्धारित की गई है। जैसे आप 18 वर्ष के होते हैं तो वैक्स हो जाते हैं और आपका वोटर लिस्ट में अगर नाम जुड़ जाता है तो आप वोट देने के अधिकारी भी हो जाते हैं। आगे प्रश्न है, सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ था? तो उन्नीस सौ सॉरी, सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ था? तो 2019 में हुआ था। आगे प्रश्न है, बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो कांशीराम जी बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कहे गए हैं। आगे प्रश्न है, किसके नेतृत्व में 1977 में जनता पार्टी की सरकार का गठन हुआ? तो मोरारजी देसाई के समय यह गठन हुआ था। आगे है, सूचना का अधिकार संबंधित कानून कब बना है? तो यह 2005 में बना है। आगे प्रश्न है, भारत में 1977 में आम चुनाव किस पार्टी को बहुमत मिला था? तो यह जनता पार्टी को बहुमत मिला था। आगे प्रश्न है, राजनीतिक दलों की मान्यता उनका चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो यह निर्वाचन आयोग के द्वारा उन्हें चिन्ह प्राप्त किया जाता है और वही चिन्हों के आधार पर वे जीतते और हारते हैं। आगे प्रश्न है, बोल्शेविक बोल्शेविक में जनसंघर्ष का प्रमुख कारण था, तो क्या था? बोल्शेविक में पानी की कीमतों में वृद्धि। आगे प्रश्न है, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो यह 1980 में भारतीय जनता पार्टी का गठन हुआ था।
आगे प्रश्न है, सोलहवीं लोकसभा चुनाव किस वर्ष हुए थे? तो यह 2014 में हुए थे। भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? तो कमल का फूल है। आगे है, गठबंधन की सरकार बनाने की संभावना किस प्रकार के दलीय व्यवस्था में रखी गई है? तो यह होता है बहुदलीय। जैसे बहुत सारे दल मिलकर जब एक सरकार का गठन करते हैं तो उसे हम बहुदलीय पद्धति भी कहते हैं। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से लोकतंत्र का प्राण प्राण माना जाता है, किसको माना जाता है? तो राजनीतिक दल के। अगर राजनीतिक दल नहीं होंगे तो चुनाव नहीं होगा, और चुनाव नहीं होगा तो सरकारें बदलेंगी नहीं। आगे प्रश्न है, राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी है? तो यह है ब्रिटेन में। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन राष्ट्रीय दल नहीं है? तो लोक जनशक्ति पार्टी राष्ट्रीय दल नहीं है। तारी विद्रोह आंदोलन निम्नलिखित में से किस प्रांत में शुरू हुआ था? तो आंध्र प्रदेश में यह शुरू हुआ था। आगे प्रश्न है, भारतीय लोकतंत्र में सत्ता के विरुद्ध जन आक्रोश किस दशक में प्रारंभ हुआ था? तो यह है 1970 के दशक में जन आक्रोश पैदा हुआ था। नर्मदा घाटी परियोजना किन राज्यों से संबंधित है? तो यह गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश से संबंधित है। आगे प्रश्न है, वर्ष 1975 में भारतीय राजनीति में किस लिए जाना जाता है? तो देश के अंदर आपातकालीन स्थिति लागू हो गई थी और आपातकालीन के चलते बहुत सारे प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर क्या हो गया था, बैन कर दिया गया था। चिपको आंदोलन का संबंध है, तो चिपको आंदोलन का संबंध है पर्यावरण के सुरक्षा से। आगे है, नर्मदा बचाओ आंदोलन संबंधित है किससे? तो यह भी पर्यावरण से संबंधित है। आगे प्रश्न है, चिपको आंदोलन का आरंभ किस राज्य में हुआ था? तो यह उत्तराखंड के राज्य में शुरू हुआ था। वहाँ पर जब पेड़ को काटा जाता था तो महिलाएँ क्या करती थी, उसे चिपक जाती थी, इसलिए इसको चिपको आंदोलन कहा गया है। सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ है? तो यह राजस्थान में हुआ था। निम्नलिखित में कौन भारतीय किसान यूनियन के प्रमुख नेता हैं? तो महेंद्र सिंह टिकैत क्या है, किसान नेता हैं। आगे है, 2015 के विधानसभा चुनाव में बिहार में किस दल ने सरकार बनाई थी? तो तीनों ने मिलकर जनता दल यूनाइटेड, राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस, तीनों मिलकर सरकार बनाए थे। आगे प्रश्न है, लोकसभा में निर्वाचन हेतु कुल सीटों की संख्या कितनी है? तो यह 545 है। आगे प्रश्न है, किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? तो यह ब्रिटेन में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है। आगे प्रश्न है, गठबंधन सरकार की पकड़ प्रशासन पर होती है, ढीली होती है, क्योंकि एक दल आपका बात मानेगा नहीं मानेगा तो क्या होता है, सरकार का जो प्रशासन होता है वो ढीले ढंग से काम करता है। आगे है, पंद्रहवीं लोकसभा चुनाव से पूर्व लोकसभा में महिलाओं की भागीदारी कितनी थी? तो मात्र दस प्रतिशत थी। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित राजनीतिक दलों में कौन क्षेत्रीय दल है? तो क्षेत्रीय दल जो क्षेत्र विशेष होते हैं, जैसे तमिल मूल कांग्रेस, तमिल मूल कांग्रेस। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा कार्य राजनीतिक दल नहीं करता है? तो अफसरों की बहाली राजनीतिक दल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह अधिकार क्षेत्र में उनके नहीं आता है, लेकिन सरकार कर सकती है। आगे प्रश्न है, राजनीतिक दल का आशय होता है क्या? व्यक्तियों के समूहों से। आगे प्रश्न है, दलित पैंथर के कार्यक्रम में निम्नलिखित में कौन संबंध नहीं है? तो औद्योगिक मजदूरों का शोषण से मुक्ति, ये दलित पैंथर का क्या है, संबंधित नहीं है। आगे है, निम्नलिखित में कौन कौन प्रमुख उद्देश्य प्राय सभी राजनीतिक दलों में होता है? और यह है सत्ता प्राप्त करना। हर दलों की इच्छा होती है कि हम सत्ता पर अपने जो कैंडिडेट खड़े किए हैं वो क्या हो, काबिज हो। आगे प्रश्न है, चिपको आंदोलन लिखित में से किसे संबंधित नहीं है? तो कांग्रेस पार्टी के विरोध से। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन से चुनौती राजनीतिक दलों को नहीं है? तो विपरीत सिद्धांत रखने वाले राजनीतिक दलों के गठबंधन करना। आप भी जानते हैं जहां पर बात नहीं बनती है विरोधी दलों से, वो क्या वो आपसे गठबंधन कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। आगे प्रश्न है, किसी भी देश के राजनीतिक अस्थायित्व के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? तो यह है किसी भी ढंग से सरकार को पदस्थ करना। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा विचार लोकतंत्र में राजनीतिक दलों से मेल नहीं खाता है? तो क्या होता है, देश के विकास के लिए सरकारी नीतियों में राजनीतिक दल बाधा उत्पन्न करते हैं। जैसा कि आप देखते हुएगा, लोकसभा राज्यसभा में जब भी कोई कानून पारित करते हैं तो विपक्ष के द्वारा उस पर अड़ंगा लगाया जाता है। पहली बार भारत में केंद्र और गैर कांग्रेस सरकार कब बनी थी? तो 1977 में बनी थी। और वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय दलों की संख्या कितनी है? तो छः है। भारतीय जनता पार्टी कब सत्ता में पहली बार आई थी? तो उन्नीस सौ छियानवे में आई थी।
भारत की राजनीतिक व्यवस्था है क्या है? बहुदलीय है। और भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन कब हुआ था? तो अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। आगे प्रश्न है, भारत में सूचना के अधिकार की मांग सर्वप्रथम किस राज्य में उठी थी? तो यह था राजस्थान। आगे प्रश्न है, भारत में दल बदल कानून किस वर्ष लागू किया गया था? तो 1985 में लागू किया गया था। निम्नलिखित किस देश में बहुदलीय राजनीतिक व्यवस्था नहीं है? तो ब्रिटेन में यह व्यवस्था नहीं है। डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार के गठबंधन का नाम क्या था? तो सब प्रसंग प्रसंग था। आगे है, संपूर्ण भारत में सूचना का अधिकार किस वर्ष लागू किया गया? तो सूचना का अधिकार 2005 में लागू किया गया। पंद्रहवीं लोकसभा का चुनाव संपन्न हुआ था तो 2009 में। आगे प्रश्न है, वर्तमान समय में भारत में मान्यता प्राप्त राज्य स्तरीय दलों की संख्या कितनी है? तो 43 दल है। आगे है, बांग्लादेश में मुक्ति संग्राम में उसे विश्व के किस देश में सर्वाधिक सहयोग व समर्थन मिला था? तो यह था भारत से। किस लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना के लिए किस देश के दलों को न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए? तो यह है दो। आगे प्रश्न है, लोकतंत्र की वापसी के लिए जेल में ही जनसंघर्ष के नेतृत्व प्रदान करने करके नेता आंग सान सूची किस देश की राजनीतिक महिला है? तो यह है म्यांमार की आंग सान सूची का संबंध म्यांमार से है। आगे प्रश्न है, इनमें कौन सा कार्य राजनीतिक दल नहीं करते हैं? तो अफसरों की बहाली। भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक कौन है? तो लाल कृष्ण आडवाणी यहाँ पर लिखा गया है, यह गलत है, श्याम प्रसाद मुखर्जी। आगे है, भारतीय जनता पार्टी का प्रमुख प्रेरणा स्रोत के थे? तो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद। आगे है, संपूर्ण देश में चुनाव कार्य संपन्न करने वाली संस्था का नाम क्या है? तो भारतीय निर्वाचन आयोग। यही चुनाव कराते हैं और चुनाव की देखरेख, चाहे सिंबल देना, चुनाव से संबंधित कार्य यही देखते हैं। आगे है, भारत में आपातकाल की घोषणा कब हुई थी? तो आपको याद होगा कि 25 जून 1975 को आपातकालीन घोषित कर दिया गया था। और संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? तो जयप्रकाश नारायण ने दिया था। लोकतंत्र में राजनीतिक दल का प्रधान उद्देश्य होता क्या है? तो होता है सत्ता को प्राप्त करना। एक ही मात्र उद्देश्य होता है वो सत्ता को प्राप्त करना। वर्तमान में देश की सबसे बड़ी और पुरानी राजनीतिक पार्टी कौन सी है? तो यह है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा दल ऐसा है जो राष्ट्रीय दल की श्रेणी में नहीं है? तो यह है जनता दल यूनाइटेड। और आगे प्रश्न है, भारतीय किसान यूनियन के नेता कौन है? तो महेंद्र सिंह टिकैत। आगे प्रश्न है, 1977 में जनता पार्टी की सरकार का गठन किसके नेतृत्व में हुआ था? तो मोरारजी देसाई के नेतृत्व में हुआ था। आगे प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या है? तो हाथ का पंजा। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा दल सांप्रदायिक है? तो मुस्लिम लीग। आगे प्रश्न है, इनमें कौन से कारक दलित पैंथर के कार्यक्रम से संबंधित नहीं है? तो दहेज प्रथा। आगे प्रश्न है, भारत में 1974 में चलाए जाने वाले जन आंदोलन में किन किन वर्गों का समर्थन था? तो यह सभी वर्गों का था, छात्र का, वकील का और राजनीतिक नेता का। आगे प्रश्न है, किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में भारत में आपातकालीन की घोषणा की गई थी? तो श्रीमती इंदिरा गांधी के समय आपातकालीन लगाया गया था। आगे प्रश्न है, इनमें कौन सा कथन सही है? तो भारतीय जनता पार्टी एक राष्ट्रीय दल है। आगे प्रश्न है, इनमें कौन सा कथन सही है? तो उपयुक्त सभी सांप्रदायिक दलों पर लोगों का भरोसा नहीं होता है। दलों को अक्सर अपने बड़े नेताओं के घोटाले की गुंजाइश सुनाई देती है और सरकार चलाने के बहुमत का होना बहुत जरूरी है। आगे प्रश्न है, बोल्शेविक में चल रहे जनसंघर्ष का प्रधान कारण क्या था? तो यह था जीवन रक्षा और दवाइयों के मूल्यों में वृद्धि हो रहा था। आगे प्रश्न है, भारत में 1974 में चलाए गए जन संघर्ष आंदोलन का मूल कारण क्या था? तो लोकतंत्र मूल्यों की स्थापना, बढ़ती हुई महंगाई को, बेरोजगारी को कम करना और उपयुक्त सभी। इसीलिए इनमें से कौन सा कथन सही है? तो देश के हर पार्टी को भारतीय निर्वाचन आयोग में अपना पंजीकरण करवाना होता है। तो आज हम लोग लोकतंत्र में प्रतिस्पर्धा व संघर्ष ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर पढ़े हैं, जो कि आपके आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण होगा। धन्यवाद।